आज हम exercise 2.5 में question number 4 को solve करेंगे student question number 4 में हमारे पास two parts है और हर parts में हम क्या करेंगे division करेंगे two complex number के बीच में हम क्या करेंगे division करेंगे मतलब first complex number को हम divide करेंगे second complex number पर इसी करेंगे इसी exercise में question number first हमने सीक वा था कि हम किस तरह two complex number को add करते है पर question number second में हमने subtraction सीक वा था question number third में हम किस तरह two complex number को multiply करते है आज हम सीखने जा रहे हम two complex number को अपिस में किस तरह divide करेंगे तो बर्दे student solution की तरफ question number four में part first हमारे पास है student z1 2 plus iota और z2 5 minus iota student के रहे divide the first complex number by the second one के रहे के first complex number को divide कर ले किस पर second पर बर्दे solution की तरफ क्या करेंगे student first को मतलब z1 को divide कर ले second complex number पर मतलब z2 पर के रहे कि first को divide कर ले second पर तो मैंने z1 divided by z2 लिके z1 मेरे पास के student 2 plus iota इस तारह मेरे पास z2 के student 5 minus iota student first complex number को मैंने second पर divide कर लिया अभी हमारे क्या करेंगे division करेंगे question हमारे पास है two plus iota और five minus iota अचा student क्या करेंगे first को हम second पर divide करेंगे student हम यहां पर क्या करेंगे हमारे पास denominator में five minus iota है तो क्या करेंगे यहां पर लिख ले multiply multiplying and dividing by student हम क्या करेंगे यहां पर हम multiply भी करेंगे और divide भी करेंगे किस चीज़ को करेंगे यहां पर हमारे पास जो भी मौजूद होगा हम वो करेंगे मतलब यहां पर five minus iota है तो हम five plus iota लेंगे जिसे हम conjugate भी कहते student five plus iota हम यहां पर multiply भी करेंगे और divide भी करेंगे यह rule है basically student यहां पर five minus iota है तो हमने five plus iota लेंगे यहां पर plus होता है तो यहां पर हम क्या लेते conjugate में मौन्टिप्रिकेशन डिवाइड में हम माइनस लेते मतलब यहां पर two plus iota और five minus iota student यह अपनी जगह पर अभी क्या कर ले multiply multiply कर ले किस चीज़ को five plus iota को और divide भी कर ले five plus iota को student सबसे main जो step था हम यह था हम इसी division में question भी इसी तरह अपनी जगह पर लेंगे लेकिन नीचे जो भी होगा उसके उलट यहां पर five minus iota तो five plus multiplication में लिख ले और five plus division में भी लिख ले अगेन इसको cancel कर ले वापिस हमारे पास यह आ जाएगा तो student जो main step होता है division में हमारे पास complex number के वह आपर हम क्या लेते conjugate लेते conjugate किस्ता लेते नीचे denominator में जो भी होता है हम उसी तरह term को लेके लेकिन दर्मियान में sign को change करते हैं यहां पर minus है तो मैं यहां पर दोनों पर plus लगा ले अगर यहां पर plus होता तो मैं यहां ऊपर और नीचे minus लगा देता अच्छा स्टूड़न क्या करेंगे? Z1 divided by Z2 equal to यहां पर देख ले स्टूड़न मंटिप्लिकेशन है मतलब 2 plus iota multiply 5 plus iota स्टूड़न नीचे भी क्या है? मंटिप्लिकेशन है 5 minus iota और 5 plus iota स्टूड़न मंटिप्लिकेशन है आप लोगों ने सीख हुआ है कि हम किस तरह 2 complex नमबर फार्पिस में multiply करेंगे? जो तरह आल लेडिकेशन नमबर तरद में सीख चुके अच्छा 2 को इसके साथ 5 plus iota इसके साथ 5 plus iota इस तरह plus iota लेडे और यही dois इसके साथ लेडिकेशन में सीख हुआ हुआ। आल लेडि तूड़न नमबर तरद में जीख चुके ओर एह माइन इस शीचिश कर ब्राबर है अगर आ बीक चाल में उल्हाइंक फीर में नहीं का रिलेशन मत्लड रहे हैं विट में बटीप्राइशन का रिलेशन है । पर स्कूर में ले ले और माइनस दर्म्यान में डाले और बीपरר स्टेबलने exist के बघा हमें दोनों को मंत्ला कर ले। स्टेबलने पूर्मूला फ़यर माइनसолог यह किसके बघाबर है। स्क्वियर मतलब क्वंटी फायब स्क्वियर माइनिस अपनी जगा पर फाइवन और और ऐटा स्क्वियर sweden यह मारे पास फार्मुला है five minus iota five plus iota क्योट के बराबर हे five स्वियर माइनस iota स्क्वियर अचा स्ब्रण्ट जいきए Won Couple divide by जेट टू अच्छा स्टूडन टू को फाइफ के साथ कर ले 10 आ जाएगा 2 को योटा के साथ कर ले प्लस 2 आयोटा आ जाएगा आयोटा को 5 के साथ कर ले प्लस 5 आयोटा आ जाएगा आयोटा को योटा के साथ कर ले तो प्लस आयोटा स्क्वेर आ जाएगा इस अच्टूडंट 5 स्क्वेर तो 25 आ जाएगा minus iota square आजाएगा student z1 divided by z2 equal to 10 2 plus 5 plus 7 iota आजाएगा plus iota square किसके बढ़र है minus 1 के मैंने पड़ा हुआ कि iota square किसके बढ़र student iota square minus 1 के बढ़र divided by 25 minus iota square किसके बढ़र student minus 1 के बढ़र अच्छा स्टूटन जेड वन डिवाइड वाइड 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 तो 9 के नीचे भी 26 लिख ले स्टूडन प्लस और 7 आयोधा के नीचे भी 26 लिख ले जो हमारे पास रिक्वाइट आंसर आश्टूड़ू